सुप्रभात विद्यार्थियों, आज का सुविचार, मानव सेवा ही ईश्वर सेवा है। इसका अर्थ यह है कि जो मनुष्य दूसरे मनुष्य की मदद करता है, सेवा करता है, उसकी वह मदद, उसकी वह सेवा ईश्वर की सेवा के समान है। हमें अपने हृदय में दया, परोपकार जैसे मानवीय गुणों को रखना चाहिए। और यही बात हमें यहाँ पर लेखक ने बताई है कि जब हम मानवीय गुणों के साथ जब दूसरे मनुष्य की मदद करते हैं तो वह मदद हमारी ईश्वर की सेवा के समान मानी जाती है। इसलिए हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। अब हम पाठ की ओर बढ़ते हैं। उसके पहले हम पिछली कक्षा में पढ़ा हुआ भाग याद करेंगे। हमने झुमका यह पाठ के अंतर्गत पढ़ा कि कांति और सर्वेश और रमा, तीन पात्र हमने देखे थे। कांति और सर्वेश यह पति पत्नी है, कांति की सहेली रमा है। अब कांति अपनी सहेली के साथ सुनार की दुकान जाती है और उसे वहाँ पे शोकेश में रखा हुआ एक झुमके का जोड़ा पसंद आता है। वह वह झुमके का जोड़ा खरीद लेती है और जब खरीद लेती है, उसने वह झुमका का जोड़ा जो है वह सर्वेश से बिना पूछे खरीदा है। उसकी दो साल की जमा की हुई पूंजी से उसने वह झुमका खरीदा है और सर्वेश को अभी कुछ भी बताया नहीं है। एक वह झुमका अब उसका गुम हो जाता है। दो जोड़े में से एक झुमका उसका गुम हो जाता है, इसलिए वह अब सहम गई है, अब वह डर गई है, क्योंकि मिन्नी की छोटी सी घड़ी गुम जाने की वजह से सर्वेश ने पूरा घर सिर पर उठा लिया था। तो इतनी बड़ी बात जब सर्वेश को पता चलेगी तो सर्वेश क्या कहेंगे, ये सोच सोच के कांति डर रही थी। अब हम आगे देखते हैं। खाना खाकर दोपहर की नींद लेने के लिए कांति जब बिस्तर पर लेटी तो बहुत देर उसकी बंद आंखों के सामने झुमका ही घूमता रहा। अब दोपहर का समय था, कांति ने खाना खा लिया और वह सोने के लिए बिस्तर पर गई। कई बार होता है ना बच्चों हमारे साथ भी ऐसा कि हमारी कोई वस्तु गुम हो जाती है या खराब हो जाती है या मिलती नहीं है, तब हम भी अस्वस्थ हो जाते हैं। हमें बार बार उस वस्तु का स्मरण होता है जो हमारी वस्तु खो गई है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे कांति भी अस्वस्थ हो गई है, क्योंकि उसका तो सोने का झुमका गुम हो गया है और वो भी ऐसी वस्तु है जो उसने सर्वेश की चोरी से खरीदी है और जिसके लिए उसने अपने दो साल की इकट्ठा की हुई राशि भी दी है, इसलिए वह और ज़्यादा परेशान हो गई है। बड़ी मुश्किल से आँख लगी तो आधे घंटे बाद ही तेज तेज बजती दरवाजे की घंटी ने उसे उठने पर मजबूर कर दिया। मुश्किल कठिन, मुश्किल का विरुद्धार्थी आसान। बड़ी मुश्किल से उसकी आँख लगी, यानी उसे नींद ही आई थी कि आधे घंटे में ही दरवाजे की घंटी ज़ोर ज़ोर से यानी तेज तेज से बज रही थी। तेज तेज फिर से यहाँ पे युग्म शब्द आया है और उसे मजबूर कर दिया उठने पर, मजबूर यानी विवश। कमलाबाई ही होगी, सोचते हुए उसने ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोल दिया। अब उसे मालूम था कि कमलाबाई का समय है और ये सोचकर उसने दरवाज़ा खोल दिया। ड्राइंग रूम, फिर से यहाँ पर यह विदेशी शब्द आया हुआ है। बहू जी, आज ज़रा देर हो गई, लड़की को दो महीने से यही है, उसके लड़की की तबीयत ज़रा खराब हो गई थी, सो डॉक्टर को दिखाकर आ रही हूँ। कमलाबाई ने एक सांस में अपनी सफ़ाई दे डाली और बर्तन मांजने बैठ गई। अब जैसे ही कांति ने दरवाज़ा खोला, कमलाबाई अपनी बात कहने लगी कि बहू बहू जी की मेरी बेटी दो महीने से यहाँ मायके में है, उसके बेटे की तबीयत खराब है, इसलिए मैं उसे दवा खाने लेकर गई, इसलिए आने में देर होगी। इतना कहकर वह अपना काम भी करना शुरू कर दिया उसने। कमलाबाई की लड़की दो महीने से मायके में है, यह खबर कांति के लिए नई थी। यानी खबर यानी समाचार उसके लिए अब नया था। क्यों? क्यों के बाद जो चिन्ह आया है उसे प्रश्नवाचक चिन्ह कहते हैं। उसका घरवाला तो कहीं ट्रांसपोर्ट कंपनी में नौकरी करता है ना, कांति से पूछे बिना रहा नहीं गया। अब वह उसे कहती है कांति कि क्यों, उसका तो पति अच्छी नौकरी करता है कोई ट्रांसपोर्ट कंपनी में, तो फिर वह क्यों मैके में है? अब ट्रांसपोर्ट कंपनी फिर से यहाँ पे विदेशी शब्द आया है। हाँ बहू जी, जब से उसकी नौकरी पक्की हुई है तब से उन लोगों की आँखें फट गई है। आँखें फट जाना अर्थात चकित हो जाना, मुहावरा है ये। अब वह कहती है कमलाबाई कि जब से उसकी नौकरी पक्की हो गई है तब से वह उन लोगों की आँखें फट गई है। कहते हैं तेरी माँ ने दो चार गहने भी नहीं दिए। अब तुम ही बताओ बहू जी, चौका बासन करके मैं आखिर कितना करूं? अब वह कहती है कि इस कारण से उसे मैं हमारे मैके में यहाँ पर रख दिया गया है और कहते हैं कि दो चार गहने तेरी माँ ने बना के नहीं दिए। और कमलाबाई बड़े निराश होकर यह बात कहती है कांति से कि मैं करूँ भी तो क्या करूँ, मैं तो चौका बासन करती हूँ। चौका बासन यानी रसोई घर का काम और बर्तन मांजना, इस प्रकार के काम करके मैं कितना कर सकूँगी। बिटिया के बापू होते तो और बात थी, यानी बेटी के पिताजी अगर होते तो कुछ और बात थी। बिटिया यानी बेटी। बस इसी बात पर बिटिया को लेने नहीं आए। कमलाबाई ने बर्तनों को झबिया में रखकर भर आई, आंखों की कोरों को हाथों से पोंछ डाला। अब झबिया यानी टोकरी, बर्तन की जो टोकरी जिसके अंदर हम बर्तन रखते हैं, तो उसमें उसने बर्तन अंदर रख कर आया और उसकी आंखों में आंसू आ गए, तो उसने हाथ की कोर से आंखों के आंसू को निकाला। हाथ, कर और हस्त।
सहानुभूति के दो चार शब्द कहकर और अपनी इस महीने की पगार लेती जाना कहकर कांति ऊपर छत से सूखे हुए कपड़े उठाने चली गई। अब सहानुभूति भरे शब्द, यानी जो तसल्ली वाले शब्द होते हैं, दूसरों के प्रति हमदर्दी होना कहते हैं, जिसे सहानुभूति यानी हमदर्दी होना। अब हमदर्दी भरे दो चार शब्द कहकर उसे कहा कि तुम इस महीने की अपनी पगार यानी पेमेंट लेती जाना और यह कहकर वह छत के ऊपर से कपड़े लेने के लिए गई। कपड़े समेट कर जब कांति नीचे आई तो कमलाबाई बर्तन किचन में रखकर जाने को तैयार खड़ी थी। कपड़े समेट कर समेट कर कर इसमें यह प्रत्यय लगा हुआ है। जब वह अपने किचन यानी रसोई घर में, फिर से किचन यह विदेशी शब्द आया है, आप लोग नोट डाउन करते जाओ बच्चों बराबर। किचन में जब वह आई तब वहाँ पर वो तैयार खड़ी थी। लो ये दो सौ रुपये तो ले जाओ। अब दो सौ रुपये किसकी पगार थी? कमलाबाई की पगार थी। और ज़रूरत पड़े तो मांग लेना, कहकर कांति ने पर्स से सौ सौ के दो नोट निकालकर कमलाबाई के हाथ पर रख दिए। सौ सौ फिर से युग्म शब्द आया है। नोट अपने पल्लू में बांधकर कमलाबाई दरवाजे तक पहुँची ही थी कि न जाने क्या सोचती हुई वह फिर वापस लौट आई। क्या बात है कमलाबाई? उसे वापस लौटकर आते देख कांति चौंकी। अब वह जब पैसे कमलाबाई को दे दिए तो कमलाबाई ने उसे अपने साड़ी के पल्लू में बांधा और आगे बढ़ी और न जाने क्या सोचकर वह फिर से वापस आई और कांति उसे आते देखकर चौंकी। चौंकी यानी चौंक जाना, चकित हो जाना। तो बच्चों, जितना भी आपको आज के वर्ग में पढ़ाया है, आपको सब चीज़ें कॉपी में बराबर लिखना है। समय पर दिया गया कार्य करो जिससे कि आपका कार्य बचा नहीं रहेगा। और अब हम आगे का भाग पढ़ते हैं।